आज हम क्यूब का पार्ट टू करेंगे पार्ट टू में पार्ट वन अगर किसी नहीं देखा तो इसके लिए पार्ट वन आपको देखना बहुत जरूरी है तो लिए स्टूस में यहां लाझा सृबस्ट बैल्ट बने कैसे qуд कर दिया था जैन बने शचेंगे लों की और शाल गेको णार्ट कोई भी सर्फेस उसकी कलर ना हो आज हम क्या करेंगे कलर कंबिनेशन लेगे ठीक है जरूरी नहीं है कि वो सारा रेड कलर पेंट करें आज की इस कुष्चन में देखते हैं फ्रेंट्स क्या होता है आज का यह कुष्चन है फ्रेंट्स टू ऑपोसिट सर्फेस ऑफ ए क्या है तो आप जिस रूम में बैठे हुए है उस रूम की जो च्छत और फ्लोर है वो रेड कलरता है और उसकी चालों दिवारे ग्रीन कलर की है कुछ इस तरह से इमेजन आप कर सकते हो देखें फ्रेंट्स नेक्स कॉश्चन क्या है तो यह 5 क्या है मेरे लिए आपको याद होगा लास्ट टाइम जब मैंने पार्ट बन में कोच्छन करया था उसमें एक्स की वैजुच्छ ली थी तो यहाँ पर यह एक्स की वैल्यू क्या आगी मरे पास फ्रेंट्स फाइव आ जाएगी ठीक है अब देखिए हमारे पास 125 स्मॉल क्यूब्स है फाइव उनका एज है ठीक है अब उसके क्या होंगे उसके क्या होंगे उसके क्या क्लर कंबिनिशन बेस होंगे कैसे पहला सबक्राइब इस फीड रेट अब उसने यह निक ला कि हमनी सर्फिस अर्म पेंटेट अब देखो दो सब्सके क्या आद टोल पेंटेड है ठीक है अब चार फेस मेरे पास ग्रील कर रहके हैं लेकिन मेरे को जवाब क्या देना है सिर्फ जिनकी वन सर्फिस पेंट हो और व ग्रीन कलर्की हो, फर्ड कुस्चिन है, फ्रेंट्स, टू सर्फिस साथ पेंटेड, वन इज राड ग्रीन, यानि कि दो सर्फिस हैं, ठेका ली, सिर्फ दो सर्फिस पेंटेड है, लेकिन उन दोनों में कंडीशन यह है, कि एक radical की होनी चाहिए और एक green की होनी चाहिए अगला कि इतने friends two surfaces are painted and both are green कि दोनों की दोनों surface painted है और दोनों की दोनों क्या होनी चाहिए तो friends ये question हमारे पास है this question को एक बार समझ लेते हैं और उसके बाद इसको erase करना पढ़ेगा इसलिए बोल देता हूँ X की value मेरे पास आई थी, friends, यहांपर 5, यही आखरक रीजिए, यह आपका X होगा, ठीक है जी, क्योंकि इसको erase कर दूंगा इसके बाद में, और 4 questions में क्या है, कि one surface is painted and which is red, second one, again one is painted and it is green, then two surfaces are painted, one is red and one is green, उसके बाद two surfaces is painted and both are green, so यह 4 questions मेरे पास होंगे, वैसे तो जब इसको solve करूंगा, मैं तो इसकी बाखी possibilities भी आपको बता दूंगा, तेकिन फिलहार question में 4 चीज़ें बूचीगे थी, वो 4 को discuss करेंगे, आगे, friends, इसको discuss करते हैं, इसको discuss करते हैं, पहले इसको erase कर देते हैं, तब तक आप इसका screenshot लीजिए, friends, जी, अब इसको erase कर देता हूं, मैं formula तो मिन को आता है, मैं कहा करता हूं, यहां पर एक cube draw कर लेते हम, ठीक है, friends, cube draw करने से यह होगा, कि मैं उसको थोड़ा सा visualize कर पाऊंगा, हलका सा, यह रहा, friends, यह मेरे पास एक cube है, मैं यह जानता हूं, friends, इसकी यह red है, और यह red है, यह दो surfaces, यानिके top surface और bottom surface, यह है, red color ह यह दो, friends, यह red वला होगा, यह बला, यहां पर यह बला, यह red color का, और दूसरा red color का, यहां पर यह होगा, friends, this one, this one, and this one, यह मैंने जान भूज कर, friends, इस तरह से किया हुआ है, so, friends, अब मैं बात करता हूं, मेरा पहला question क्या था, मेरा पहला question था, friends, कि one surface is painted and it is red, अब देख होगा, हमारे लिए one surface, one surface के लिए, friends, मैंने आपको formula करा था, 12 into x minus 2 का skill, यह था, friends, one surface के लिए, लेकिन, अब उसने क्या बोला है, मुझे question में क्या बोला है, red, red in color, वो जो one surface है, वो red color का होना चाहिए, अब यहां पर देखिए, sorry, यहां पर six आएगा, friends, sorry, I'm sorry, यह गलती स यहां पर क्याएगा, यहां पर क्योंकि हमारे पास face तो 6 ही है, तो इसलिए क्या होता, one surface is painted, ठीक है थी, तो उसके लिए हमारे पास 6 face थे, तो 6 into x minus 2 का square मेरे पास है था, अब उसने बोला कि red होना चाहिए, तो friends, इसमें कितने face हमारे पास red है, check करिए, दिखिए हमारे पा x हमारे पास कितना दिया हुआ है, x की value, 5, मैंने starting में question में round की थी आपके लिए, तो यहादे का 5 minus 2 का square, यहादे का friends, 2 into 3 का square, 3 दरीजा 9, 9 to 0, 18, यह मेरे पहले question का जवाब है friends, मैं इसलिए आपको कह रहा हूँ, कि यह आप अगने, अगर पहली video देखिए, तभी आप इस का, वो देखिए कितना easy हो जाएगा, हमारे लिए समझना और करना, यहाँ पर इसको erase कर देते हैं, second part के लिए friends, मेरे पास आगया green, green के लिए friends, अब इधर देखिया, आपके पास 2 face red है, कितने face green है, 4, तो इसका मलत है, यह formula आपके पास क्या बन जाएगा, 4 into x minus 2 का square, तो friends जब तहले दिन या अपने वीडियो के starting में मैंने बोला था, कि just in 5 seconds, तो वो सरफ लिखने के लिए या popularity के लिए नहीं बोला था, it works, actually it works, आप इसको करके देखिए, आपको definitely आप within 5 seconds is cancer, निकाल सकते हैं, तो friends, यह थे मेरे पास red surface और मेरे पास green surface, ठीक है friends, अब बात करते हैं मेरे पास, तीसरा question था मेरे लिए, कि two surface are painted, one is red and one is green, इसको erase कर देते हैं friends, अब बात करते हैं two surface painted, ठीक है जी, two surface painted यह बड़ा अच्छा है friends, इसको एक बार समझेगे, two surface painted, यह two surface painted तो ठीक है, इसमें main चीज़ क्या है, one is red and one is green, देखें friends, यह count से, अब मुझे यह पत है कि अगर two surfaces की बात करता हूं, तो मैं edges की बात करता हूं, तो मुझे यह होता है friends, यहाँ पर one surface green और one surface red कौन से edge होंगे, देखें, अगर मैं इस edge की बात करूं friends, तो यह इधर वाला red इधर वाला green, यह पाम करेगा, इधर वाला red उसके पीछे वाला green, यह red यह green, यह red इसका journal formula होता है friends 12 into x minus 2 तो अगर 1 red or 1 green निकालना है मुझे तो यहां पर इस 12 की जगह में क्या लिकूंगा friends मेरे पास 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो मेरे लिए आएगा friends 8 into x minus 2 तो यह आगा friends 8 into 5 minus 2 is equal to 8 into 3 4 number of cubes ऐसे होंगे friends मेरे पास जिनका 1 surface red और 1 surface green होगा friends तो यह मेरे पास 24 अगया इसको भी आप screenshot ले सकते हैं और last इसका जो part है वो करते हैं उसमें था हमारे पास 2 surface are painted and both are green बोथ are green friends अब इसका मतलब यह हुआ friends इसको erase कर देते हैं अब मेरे लिए यह तो सारा ऐसी रहेगा यह रहा friends यहां पर फिर से कर देगे कोई बात नहीं है 2 surfaces के लिए मेरे पास formula जो होता है friends बोथ है 12 into x minus 2 अब मेरे लिए question आ गया बोथ are green तो friends सीधी सी बात है 12 मेरे पास edges के उनमें से 8 edges ऐसे हैं जो red और green के combination है तो बाकि कितने बचे चार अगर आपने वैसे चेक करना तो friends यह 8 हो गए एक ये वाला एक ये वाला एक ये वाला और एक ये वाला ये चार edge ऐसे बचे जो purely green होंगे दो side green यहां पर जो भी cube होगा उसकी ये वनी side और ये वनी side दोनो green होगी similarly इधर उधर और इधर ठीक है जी ये चार edge ऐसे होंगे जिनकी दोनो sides green होगी तो ये वाला फार्मुला मेरे पास क्या बचाएगा ये बचाएगा 4 into x minus 2 then it becomes 4 into 5 minus 2 is equal to 4 into 3 is equal to 12 तो friends ये मेरे पास रहा इसके combination की दो surface painted है और दोनों के दोनों surface क्या है green है तो number of cubes कितने आ गए 12 आ गए तो friends ये था इसके इलाबा friends अगर recap slate करवाऊं तो आपको अगर 3 surfaces painted आ जाए ठीक है इसकी जितनी भी 3 surfaces painted होंगी वो color combination के साथ होंगी ठीक है वो purely green या purely red नहीं होगी क्योंकि उसका अगर 1 face red है तो बाकी 2 face green होगे 1 face red है बाकी 2 face green होगे and so on ठीक है ठीक है तो अगर उनको निकालना है तो वो तो direct answer है friends आपको याद होगा अगर आपने मेरी first video देखी हुई है तो आपको याद होगा कि उसका answer मेरे पास directly कितना है जितने मेरे पास यहाँ पर वर्टेक्स है और वर्टेक्स कितने है 8 इसका मतलब अगर 3 वाला case आता है अगर आता है तो ये 8 आ गया ठीक है friends अगर आता है no cube no color no color neither red nor black कोई भी color नहीं होना जागे कब क्या होगा friends तो मेरे पास direct answer है pet question है वही friends इसके लिए कोई चेंज नहीं आएगा x-2 का cube ये x-2 का cube होगा अगर ये paint किया होता तब भी यही फार्मूला था अगर सारा red होता सारा green होता या red green या और भी opposite different color होते तब भी ये फार्मूला कभी नहीं बदलता यानि कि अगर आपको without color निकालना है तो मैंने पता था हर एक तरफ से layer बाहर निकाल दो और आपके पास क्या आजएगा x-2 का cube it means 5-2 का cube that is equal to 5-2 3 3 का cube 37 number of cubes आपके ऐसे आएगे friends जिनमें कोई भी color नहीं आएगा तो ये था friends हमारा आद का lecture मैं उमीद करता हूँ आपको ये lecture अच्छा लगा होगा या समझ भी आया होगा अगर friends आपको मेरा ये lecture अच्छा लगा तो मेरी वीडियो को like कीजिए share कीजिए और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe कीजिए thank you so much friends thank you so much